अब रोज़ रोज़ आटा बचेगा क्योंकि बचे हुए आटे से आज मैं बहुत ही टेस्टी recipe लेकर आई हूँ। इस recipe के आगे चाउमीन, मैगी सब फेल है। इसे बनाना जितना आसान है, ये खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी है और इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है और ये बहुत ही यम्मी यम्मी बनता है। Sarika Kitchen Recipe में आपका स्वागत है। तो चलिए ये बचे हुए आटे से यम्मी यम्मी recipe बनाते हैं। अगर आपको recipe पसंद आए तो एक Like भी कर दें। इसे बनाने के लिए हमें ले लेना है आटा। तो ये रात का आटा बचा हुआ है, तो आटा ले लिए हैं। अब हमें आटा को थोड़ा हार्ड करना है क्योंकि ये रोटी का आटा है तो ये थोड़ा सॉफ्ट है, तो इसमें थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे। तो थोड़ा सा आटा डालकर इसे हमें हार्ड करना है। तो मैं दूसरा बर्तन ले ले रही हूँ, तो दूसरे बर्तन में थोड़ा सा आटा डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा आटा डाल के इसे हार्ड कर लेना है। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आटा को हमें अच्छी तरह से हार्ड कर लेना है क्योंकि ये ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा तो ये चिपक जाएगा और हार्ड रहेगा तो ये खुला खुला बनेगा। तो ये आटा अच्छी तरह से हार्ड हो गया है। अब इसका रोटी का आकार का बॉल्स तैयार कर लेना है। तो रोटी का आकार का लोई मैं कट कर ले रही हूँ। तो बराबर भाग में जितने लोई आएगा उतना कट कर लें। अब इसे गोल कर लें, गोल करके चिकना लोई बना लें। अब इसे हमें बेल लेना है। तो मैं ले ली हूँ रोलिंग बोर्ड। तो हमें रोलिंग बोर्ड पर इसे बेल लेना है। तो इसे बहुत बड़ा नहीं बेलेंगे, थोड़ा छोटा ही बेलेंगे, थोड़ा मोटा ही रहेगा, हल्का रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा मोटा रहेगा। लेना है लकड़ी या तो डंडा कुछ भी ले ले। तो मेरे पास इस तरह का था तो मैं इसे इस तरह से रोल कर ली हूँ। इस तरह से रोल करने पर बीच में होल बन जाएगा। इसमें से इसको निकाल लेना है। तो इस तरह से घुमाते हुए बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। तो इसे निकाल लें। इसी तरह से सारे बनाकर तैयार कर लें। तो मैं दूसरा भी आपको बनाकर दिखा दे रही हूँ। तो देखिए इस तरह से रोल करना है, बहुत ही आसानी से ये रोल हो जाता है। इसी तरह से सारे बना लें। साइड में थोड़ा सा दबा दें जिससे ये खुले नहीं।
इसे भी उसी तरह से निकाल लेना है। तो बहुत ही आसानी से निकल जाता है। इसी तरह से सारे बनाकर तैयार कर लेना है। तो मैं सारा बना ली हूँ। अब चलिए इसे उबाल लेंगे। पानी उबलता हुआ हमें चाहिए, पानी ठंडा नहीं चाहिए, पानी एकदम उबलता हुआ चाहिए हुआ चाहिए। तो इसमें सारे रोल्स डाल देंगे और डालकर इसे कुक होने देंगे। तो इसे ढक दें, ढक कर दो मिनट छोड़ दें। दो मिनट में अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। तो दो मिनट बाद देखिए अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो इसका पहचान है कि नीचे से बर्तन छोड़ देगा। जब ये कुक हो जाएगा तो नीचे जो बर्तन में सटा हुआ होता है नहीं रहेगा, क्योंकि ये कुक होने के बाद ऊपर आ जाता है। तो देखिए ऊपर आ गया है, तभी अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो इसे हमें निकाल लेना है। तो इसे मैं एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ। निकाल कर इसे ठंडा कर लेना है। इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। अभी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है तो इसे अब कट कर लेना है। तो इसे मैं कट कर ले रही हूँ। आपको जिस भी साइज़ में कट करना है उस साइज़ में आप कट कर ले, छोटा बड़ा जैसा भी आपको रखना है। तो मैं थोड़ा बड़ा में ही कट कर ले रही हूँ। तो देखिए इस तरह से खुला खुला बनेगा। एक फ्राई पैन ले लिए हैं और उसमें तेल डाल दिए हैं। तो मैं सरसों का तेल डाली हूँ, आप जो भी तेल खाते हैं उसी में बनाएं। अब इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिए हैं और थोड़ा सा लहसुन फाइन चॉप किया हुआ। इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो लहसुन को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें, नहीं तो लहसुन कच्चा कच्चा लगेगा। तो लहसुन को अच्छी तरह से फ्राई करें। अब इसमें डाल देना है हरी मिर्च और लहसुन अच्छी तरह से फ्राई हो गया है तो इसमें डाल देंगे प्याज। तो एकदम फाइन चॉप किया हुआ प्याज मैं डाली हूँ। आप इसे जिस भी साइज़ में कट करके डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं। तो मैं इसमें सारे सब्जियों को फाइन चॉप कर कर डाली हूँ। अब इसमें डाल देंगे गाजर। तो गाजर को भी मैं फाइन चॉप कर ली हूँ। शिमला मिर्च, आधा शिमला मिर्च डाली हूँ और एक गाजर डाली हूँ। तो शिमला मिर्च को भी मैं फाइन चॉप कर ली हूँ। शिमला मिर्च को भी मैं फाइन चॉप कर ली हूँ। सारी सब्जियों को मैं फाइन चॉप की हूँ। सब्जियों को हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। अब इसमें डाल देना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक अपने टेस्ट के अनुसार और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च मैं डाली हूँ। अब इसे फिर से थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो थोड़ा सा इसे फ्राई कर लेना है जिससे हल्दी का कच्चापन निकल जाए। अब इसमें फाइन चॉप किया हुआ टमाटर, टमाटर को भी मैं फाइन चॉप की हूँ। अब टमाटर को इनके साथ हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है।
इसमें थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल दिए हैं।
तो इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लें। अब इसमें डाल देना है एक चम्मच चीनी। एक चम्मच चीनी डालने से इसमें हल्का सा मीठापन आएगा तो अच्छा लगेगा, इसलिए चीनी भी ज़रूर डालें। अब इसे तेल छोड़ने तक फ्राई कर लें। तो अब देखिए तेल छोड़ दिया है, तब ये फ्राई हो गया है। अब इसमें हमें जो बनाकर नाश्ता रखे थे उसे डाल दिए हैं। अब इसको भी अच्छी तरह से फ्राई करें, क्योंकि ये आटा से बना हुआ है। इसे अच्छा से फ्राई करेंगे तो ये अच्छा लगेगा। तो इसे थोड़ा देर अच्छी तरह से फ्राई करें, लगभग पाँच मिनट। तो इसे मैं पाँच मिनट फ्राई की हूँ, जिससे इसमें बहुत अच्छा सा टेस्ट आया है और थोड़ा क्रिस्पीपन भी हो गया है। तो गैस की फ्लेम को मीडियम में रखें, नहीं तो सब्जियां जलने लगेगा। इसे अच्छी तरह से फ्राई कर ले चलाते हुए। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाने में बहुत ही आसान है और हेल्दी भी है। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं, इसे आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो मैं बचे हुए आटा से बनाई हूँ, आप ताज़ा आटा से भी बना सकते हैं, जो तुरंत आटा सान कर उससे बना सकते हैं। अब इसमें डाल दिए हैं टोमेटो सॉस। तो दो से तीन चम्मच इसमें टोमेटो सॉस डाल देना है और टोमेटो सॉस डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब ये फ्राई हो गया है तो टोमेटो सॉस को अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। गैस को बंद कर दिए हैं। इसे सर्व करें। तो मैं इसे सर्व कर ले रही हूँ। ये नाश्ता बच्चों को तो बहुत ही पसंद है, बच्चे तो इसी तरह का नाश्ता चाहते हैं, कुछ चटपटा हो। ये नाश्ता बच्चों को बहुत पसंद है, बच्चों को आप स्कूल टिफ़िन में दे सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें।